जय हिंद एवरीवन, स्वागत है आपका Vnation111 के एक नए एपिसोड में, जहां आपके लिए लेकर आते हैं इंडियन डिफेंस की प्रमुख अपडेट्स को। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के अपने अपडेट की हम शुरुआत करने वाले हैं भारतीय वायुसेना के पूर्व वायुसेना प्रमुख R.K.S. Bhadauria सर के एक बयान से। दरअसल उन्होंने टीवी नाइन भारतवर्ष से बात करते हुए जो AMCA program है इसके संबंध में कुछ महत्वपूर्ण टिप्पणियां करी हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि हम यहाँ पर R.K.S. Bhadauria सर के बयान को क्यों इतना महत्व दे रहे हैं, क्यों इन पर चर्चाएं हो रही हैं। तो आपको बता दें, R.K.S. Bhadauria सर वही शख्सियत हैं जिन्होंने AMCA program को इनिशिएट करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और वो इस प्रोग्राम से काफ़ी ज़्यादा जुड़े हुए भी हैं। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि AMCA program हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है और हम इसको 5.5 जनरेशन का एयरक्राफ्ट इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें आपको 6 जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट की जो टेक्नोलॉजी है वो भी देखने को मिलेगी और इसीलिए हम इस एयरक्राफ्ट को नियर 6 जनरेशन एयरक्राफ्ट भी कहते हैं क्योंकि इसकी जो कैपेबिलिटी है वो ये मौजूदा 5th generation जो फाइटर एयरक्राफ्ट है उनको सरपास कर जाएंगी, उसमें कोई भी यहाँ पर संदेह की स्थिति नहीं बनने वाली। उन्होंने कुछ की टेक्नोलॉजीज हैं जिनका नाम भी लिया है और उस पर चर्चा भी करी है। उन्होंने कहा है कि आपको AMCA में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और इलेक्ट्रॉनिक पायलट देखने को मिलेंगे। अब आइए जान लेते हैं ये होता क्या है। दरअसल हमारे जो नेक्स्ट जनरेशन फाइटर जेट्स हैं इनमें हमें जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड सिस्टम है ये फीचर होते दिखाई पड़ेंगे जो कि इलेक्ट्रॉनिक को पायलट के तौर पर एक्ट करेंगे। यानी मान लीजिए कोई युद्ध की स्थिति में ये जो को पायलट्स होंगे या इलेक्ट्रॉनिक पायलट होंगे ये हमारे जो मैंड पायलट हैं इनको मदद करेंगे कि ये रियल टाइम जो डिसीजन मेकिंग है उसको अच्छे से कर पाएँ। इसके अलावा ये पूरी की पूरी बैटलफील्ड को मॉनिटर करने का काम करेंगे। और सबसे खास बात तो यहाँ पर ये रहेगी कि जब हमारे पायलट व्यस्त रहेंगे एयरक्राफ्ट को ऑपरेट करने में और ऐसे में अगर हमने अनमैन्ड एरियल व्हीकल को एयरबॉर्न किया है तो ये जो इलेक्ट्रॉनिक पायलट हैं वो इन अनमैन्ड एरियल व्हीकल को कंट्रोल भी कर पाएंगे। और यही कारण है कि R.K.S. Bhadauria सर ने कहा कि जो एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी है ये ऑलरेडी इस प्रोग्राम में काफ़ी गंभीरता के साथ काम कर रही है और जो इलेक्ट्रॉनिक पायलट है ये आपको AMCA के मार्क वन और मार्क टू दोनों वेरिएंट में देखने को मिल सकते हैं और इससे जो ह्यूमन पायलट है इनका वर्कलोड काफ़ी रिड्यूस होगा और जो कॉम्बैट इफेक्टिवनेस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगी। और इसी चीज़ को लेकर के R.K.S. Bhadauria सर का कहना है कि ये एयरक्राफ्ट हमारे लिए गेम चेंजिंग निसंदेह साबित होने वाले हैं। दूसरा बड़ा सिस्टम जो आपको देखने को मिलने वाला है एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट में वो सिंथेटिक विजन सिस्टम होगा। R.K.S. Bhadauria सर ने ये भी मेंटेन, मेंशन किया सॉरी कि जो सिंथेटिक विजन है वो भी हमें देखने को मिलेगा। ये टेक्नोलॉजी बेसिकली करती क्या है कि ये पायलट के सिचुएशनल अवेयरनेस को काफ़ी बढ़ा देती है क्योंकि ये बैटल फील्ड का एक वर्चुअल जो रिप्रेजेंटेशन है उसको क्रिएट करती है। अब यहाँ पे फ़र्क नहीं पड़ता कि विजिबिलिटी कैसी है, अगर पुअर विजिबिलिटी भी होती है जैसे कि बादल बहुत ज़्यादा हो गए, अंधेरा बहुत ज़्यादा हो गया या दूसरे जो विजुअल ऑब्स्ट्रक्शन है ये भी होते हैं, तो इनके बावजूद भी ये एक क्लियर जो कह सकते हैं रिप्रेजेंटेशन है बैटल फील्ड का ये पायलट के सामने रखती है और ऐसे में पायलट के पास एक एडवांटेज आ जाता है क्योंकि उसकी जो सिचुएशनल अवेयरनेस है वो काफ़ी इंप्रूव होती रहती है। इसके अलावा जो मैन अनमैन टीमिंग है यानी ममटी है ये भी हमें देखने को मिलेगा। ये एक की एलिमेंट होने वाला है हमारे 5.5 जनरेशन के AMCA एयरक्राफ्ट प्रोग्राम में, क्योंकि मैन अनमैन टीमिंग का सबसे बड़ा बेनिफिट ये रहेगा कि मान लीजिए कॉन्टेस्टेड एयर स्पेस में घुसने से पहले हमारे जो मैंड पायलट हैं ये अनमैन्ड एयर व्हीकल्स को एयरबॉर्न करेंगे और ये एनिमी के क्षेत्र में जा करके उनके जो एयर डिफेंस है उनको सप्रेस करेगा या फिर उनके रडार सिस्टम को डिस्ट्रॉय कर पाएगा या फिर जो रिकॉन मिशन है या सर्वेलेंस मिशन है वो इनसे एग्जीक्यूट किए जा सकेंगे। और ऐसे में हमारे पायलट को एनिमी के एयर स्पेस में घुसने से पहले ही उस एयर स्पेस की पूरी जानकारी जो है वो पहुँच जाएगी और ऐसे में उनकी जो सर्वाइवलिटी के चांसेस हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। अगला बड़ा जो मेन टेक्नोलॉजी इसमें इंटीग्रेट की जाएगी वो डेटा फ्यूजन और नेटवर्क सेंट्रिक वॉरफेयर होगा। जी हाँ, इसका ये क्रूशियल एस्पेक्ट है क्योंकि 6th generation fighter aircraft में भी ये जो कैपेबिलिटीज़ हैं ये नेक्स्ट लेवल की इस्तेमाल होने वाली हैं या यूज़ उपयोग में आने वाली हैं। और ऐसे में भारतीय वायुसेना भी इस टेक्नोलॉजी का उपयोग करना चाहेगी अपने AMCA फाइटर में। सबसे खास बात तो ये रहेगी कि डेटा फ्यूजन की जहाँ तक बात रही तो इसमें जो ग्राउंड स्टेशन है, सैटेलाइट है या दूसरे एयरक्राफ्ट का जो डेटा है उसको इंटीग्रेट कर पाएंगे और हमारे जो पायलट होंगे उनके पास पूरी की पूरी जानकारी होगी उस युद्ध क्षेत्र की। और जो नेटवर्क सेंट्रिक वॉरफेयर है ये भी AMCA की कैपेबिलिटी को काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस कर देगा। R.K.S. Bhadauria सर का ये मानना है कि इस टेक्नोलॉजी पर हमने काफ़ी पहले ही काम शुरू कर दिया था क्योंकि हमको पता था कि ये भविष्य की टेक्नोलॉजी है। निसंदेह आपको अभी प्रैक्टिकल जो यहाँ पर चीज़ें हैं वो शायद ना दिखाई दे रही हों, लेकिन ये चीज़ें बहुत सारी ऐसी हैं जो पब्लिक के सामने नहीं आई हैं और इंटरनली उन चीज़ का डेवलपमेंट जो है वो किया जा रहा है क्योंकि इसमें से बहुत सारी टेक्नोलॉजीज क्लासीफाइड होती हैं और उनको पब्लिक के सामने रिवील नहीं किया जा सकता। अब AMCA program की बात करें तो ये प्रोग्राम निसंदेह काफ़ी गंभीरता के साथ आगे बढ़ रहा है क्योंकि already cabinet committee on security ने इस प्रोग्राम को अप्रूवल दे दिया है, फंड्स रिलीज कर दिए गए हैं और AMCA मार्क वन पे काम शुरू भी कर दिया गया है। अब AMCA क्योंकि दो अलग-अलग वेरिएंट में देखने को मिलेगा, मार्क वन और मार्क टू। मार्क वन में बेसिकली आपको General Electric F four one four engine देखने को मिलेगा और मार्क टू जो है ये आपको इंडिजिनस एक सौ दस किलोन्यूटन थ्रस्ट क्लास के इंजन से इक्विप होकर दिखाई पड़ेंगे। R.K.S. Bhadauria सर ने टीवी नाइन से बात करते हुए जो जेट इंजन डेवलपमेंट प्रोग्राम है इसको लेकर के भी बात करी है। उन्होंने कहा है कि जेट इंजन प्रोग्राम को हम हल, आप हल्के में नहीं ले सकते क्योंकि इनके पास पोटेंशियल है कि ये पूरे के पूरे प्रोग्राम को डिले कर सकते हैं और इनके उपलब्धता ना होने के कारण हम AMCA program को जो टाइमलाइन दे के बैठे हैं उससे भी हमें हाथ धोना पड़ सकता है। इसलिए भारत सरकार को सबसे ज़्यादा प्राथमिकता अगर किसी प्रोग्राम में देनी चाहिए तो वो इस समय है जेट इंजन डेवलपमेंट प्रोग्राम। इससे ज़्यादा उप-, हमारे लिए इंपॉर्टेंट इस समय कुछ नहीं होना चाहिए क्योंकि इंजन की कमी के कारण आप सब देख चुके हैं हमारे जितने भी इंडिजिनस प्रोग्राम है ये स्ट्रगल कर रहे हैं और ऐसे में अगर हमारे पास उस समय इंजन ना आया तो AMCA की टाइमलाइन और भी हमें पीछे करनी पड़ सकती है। खैर आपको बता दें कि इस समय दो कंपनियां हैं जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा एक दूसरे के नाक में दम कर रखा है और उसका फ़ायदा भारत को मिल रहा है, वो है रोल्स रॉयस और सैफरान। सैफरान ने ऑलरेडी हंड्रेड परसेंट कमिटमेंट अपनी दिखा दी है और अभी हाल ही में दो दिन पहले एक अपडेट सामने आई थी जहां पर सैफरान के अधिकारियों ने भारत के काउंटर पार्ट्स के साथ मुलाकात करी है और वो पूरा का पूरा खाका तैयार कर चुके हैं कि कैसे ये काम आगे बढ़ेगा। यहाँ पर सैफरान के द्वारा जो hundred percent transfer of technology है वो दी जा रही है, साथ ही साथ जो जॉइंट इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स हैं ये होल्ड करेंगे भारत और फ्रांस दोनों, यानी कि भारत को इन एयरक्राफ्ट को जो इंडिजिनस इंजन बनाए जाएंगे उनके साथ एक्सपोर्ट करने के लिए किसी अन्य देश की जो परमिशन है वो लेनी नहीं पड़ेगी। और सेम ऑफर हमें रोल्स रॉयस की तरफ से होता दिखाई पड़ा है। रोल्स रॉयस ने भी कह दिया है कि वो हंड्रेड परसेंट टी ओ टी देने के लिए तैयार हैं। साथ ही साथ भारत के लिए बड़ा बेनिफिट ये है कि टेस्ट बेड की प्रॉब्लम हमारे पास अब नहीं होने वाली है, क्योंकि तीन कंटेंडर्स हैं और तीनों ने अपने जो फ्लाइंग टेस्ट बेड है वो ऑफर किए हैं, जिसमें से सबसे पहला जो टेस्ट बेड है जो प्रबल दावेदार है वो सैफरान है और वो अपने राफेल के जो इनिशियल वेरिएंट है उनको as a flying test, test bed इस्तेमाल करेगी, जहां पर एक इंजन बे में हमारा इंडिजिनस एक सौ दस किलो थ्रस्ट क्लास का इंजन होगा और दूसरी इंजन बे में जो M eighty eight engine Rafale में इस्तेमाल किए जाते हैं उनका इस्तेमाल किया जाएगा। रोल्स रॉयस अपने बोइंग सेवन फोर सेवन एयरक्राफ्ट को as a flying test bed offer कर रही है। अब इसका एडवांटेज ये है कि ये चार इंजन का जो एयरक्राफ्ट है इसमें से एक इंजन बे में हमें इंडिजिनस इंजन रखना पड़ेगा और बाकी तीन जो रिलायबल और काफ़ी भरोसेमंद इंजन है उनका इस्तेमाल से ये टेस्टिंग जो है ये काफ़ी ईजी हो जाएगी। और भारत के लिए यही बड़ी, बहुत बड़ी सरदर्दी थी, क्योंकि अभी तक भारत के पास कोई भी फ्लाइंग टेस्ट बेड इस पॉइंट ऑफ टाइम पे नहीं है। तीन बार प्रयास किए गए और तीनों बार ये प्रयास विफल रहे। सबसे पहले जो प्रयास किया गया था वो था I L seventy six को ख़रीदना रशिया से, लेकिन वो चीज़ें हो नहीं पाई। उसके बाद मिग ट्वेंटी नाइन जो एयरक्राफ्ट है इनको as a flying test bed इस्तेमाल करने की परमिशन मांगी गई, वो भी ग्रांट नहीं की गई। फिर तेजस को as a flying test bed इस्तेमाल करने की बात की गई, तो एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि सिंगल इंजन फाइटर एयरक्राफ्ट के साथ हम इतना बड़ा रिस्क नहीं ले सकते, तो ये प्रोग्राम भी अधर में लटक गया। फिर बाद में सुखोई थर्टी एम के आई का नाम सामने आया, लेकिन उसको भी गंभीरता के साथ नहीं लिया गया। लेकिन अब माना जा रहा है कि फ्लाइंग टेस्ट बेड को लेकर के भारत सरकार गंभीर नजर आ रही है। हालांकि अभी भी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे ये स्पष्ट नहीं है कि कौन सा एयरक्राफ्ट फ्लाइंग टेस्ट बेड होगा, लेकिन शायद कोई बड़ा निर्णय हमें आता भविष्य में दिखाई पड़े। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।